नमस्कार। हर घर की बुनियादी ज़रूरत Cooking Gas, और जब cooking Gas ख़त्म हो जाती है तो मानो घर में एक इमरजेंसी सी आ जाती है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपको अंदाज़ा ही नहीं होता और वक्त से पहले गैस सिलेंडर ख़त्म हो जाता है। फिर आप एजेंसीज को कॉल करती हैं और फिर या तो अवेलेबिलिटी नहीं होती गैस सिलेंडर्स की, अवेलेबिलिटी होती है तो डिलीवरी टाइम पर नहीं हो पाती। ये सभी परेशानियों से आप गुजरते हैं। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि तेज़ी से हो रही है कालाबाजारी और गड़बड़ी गैस सिलेंडर्स, Cooking Gas के मामले में, और इसका सीधा असर उपभोक्ता की जेब पर पड़ता है, यानी कि आपकी जेब पर पड़ता है। तो आइए सबसे पहले हम यही देखते हैं कि किन गड़बड़ियों का सामना करना पड़ता है जब बात आती है Cooking Gas की।
क्या हुआ? टाइम से पहले गैस खत्म हो गई? क्या हुआ? घर में गैस खत्म है और बार-बार कॉल करने पर भी सिलेंडर की सप्लाई नहीं आ रही? क्या कभी आपने ये सोचा है कि इसके पीछे वजह क्या है? इसकी वजह है रसोई गैस की कालाबाजारी। दरअसल जो सिलेंडर आपको घरों में इस्तेमाल करने को मिलता है, उसकी कीमत व्यावसायिक कामों में इस्तेमाल के लिए मिलने वाले सिलेंडर से काफी कम होती है, लगभग आधी। इसी के चलते कुछ मुनाफाखोर लोग गैस एजेंसीज या हॉकर्स के साथ मिलकर बाजार में अवैध रूप से गैस की कालाबाजारी कर उन्हें ब्लैक में ज्यादा कीमत पर बेचते हैं। हालाँकि सरकार ने इस धांधली को रोकने के लिए लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट 2009 लागू किया है, लेकिन जब तक आप खुद अपने अधिकारों के प्रति जागरूक नहीं होंगे और सतर्कता नहीं बरतेंगे, तब तक ये समस्या यूँ ही अपनी जड़ें जमाए रखेगी।
आप कहाँ कंप्लेंट कर सकते हैं, किन बातों का आपको रखना है ख्याल गैस सिलेंडर लेते वक्त समय, इन सभी के बारे में हम जानेंगे मिस्टर कामरान रिजवी से, जो कि कंज्यूमर लॉयर हैं। कामरान जी, स्वागत है आपका जागो में।
Thank you.
और साथ ही गैस सिलेंडर का इस्तेमाल करते वक्त आपको बहुत सी सावधानियों का ख्याल रखना पड़ता है, जिससे कि कोई एक्सीडेंट आपकी किचन में ना हो, आपके घर में कोई हादसा ना हो। तो गैस सिलेंडर इस्तेमाल करते समय किन प्रिकॉशंस का रखना है आपको ख्याल, ये हम जानेंगे डॉक्टर अंजलि क्वात्रा से। ये एक ऐसे एनजीओ से जुड़ी हैं जो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए ही काम करती हैं। डॉक्टर अंजलि, स्वागत है आपका जागो में।
तो यहाँ पर जैसा कि हमने बताया कि बहुत सी गड़बड़ियाँ होती हैं Cooking Gas से रिलेटेड और आप इन गड़बड़ियों से बच सकते हैं, लेकिन सबसे पहले अगर आपको ये परेशानियाँ आ रही हैं तो आप हमें कॉल करके अपनी परेशानी ज़रूर शेयर करें। यहाँ पर जैसा कि हमने अपनी रिपोर्ट में भी दिखाया कामरान जी की किन तरीके की Cooking Gas की प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ती है और ये तो एक तरीके से हमारी बेसिक नेसेसिटी बनती जा रही है, तो और कौन सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं Cooking Gas से रिलेटेड?
तीन कम से कम जो आम प्रॉब्लम्स है वो यहाँ तक के जो वेट और डिलीवरी टाइम है ये तो अब एक मेजर इशू बन ही चुका है।
हम्म। जी।
और दिलचस्प बात यह है कि सरकार ही इसका मेन करता धरता है, अलावा इसके कि वो एक लाइसेंस रिटेलर्स होते हैं, इसके अलावा इसमें कहीं भी प्राइवेट प्लेयर्स का अभी तक अमल दखल नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो मैं समझता हूँ कि ये सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा फेल्योर है और ख़ास तौर से बड़े शहर के अलावा अगर हम मूव करते हैं तो ये आप कहीं भी आप जाइए, हाईवे पे ड्राइव कीजिए, कहीं भी जाइए तो आपको सड़क से पे इधर उधर आपको डिपोज़ मिलेंगे जो कि सिलेंडर के डिपोज़ हैं, जो ये डीलरशिप्स होती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी।
और आप ये पाते हैं कि लोग वहाँ लाइनें लगा के खड़े हुए हैं, कतार लगा के खड़े हुए हैं, इंतज़ार में हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसका दो ही कारण हो सकते हैं कि भाई या तो आपको समय पे डिलीवरी नहीं मिल रही है या ये कि वहाँ तक केटर डोर स्टेप पे नहीं केटर हो पा रहा।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म।
तो ये इन्हीं सब इन्हीं दो वजूहात की वजह से बाकी की प्रॉब्लम्स भी हैं।
जी।
जैसे कि बहुत कम एजुकेशन किया जाता है सेफ्टी पे, कि जो आप सिलेंडर्स अगर मान लीजिए जैसे आपका आज जो टॉपिक है यानी ब्लैक में जो मार्केट है जो बहुत ज़्यादा फैल रहा है और कई रेड्स हुए हैं, पूरे ट्रक के ट्रक पकड़े गए हैं नकली सिलेंडर्स के साथ, आधे सिलेंडर्स के साथ, हर तरह से बाकायदा कई स्टेट्स में तो ये एक माफिया की तरह मूव कर रहा है।
जी, बिल्कुल। हम्म, जी। हम्म, हम्म। जी। जी। जी, जी। हम्म, बिल्कुल।
और उसके बावजूद ये पाया जाता है कि एक तो सेफ्टी पे बहुत ही कम एजुकेशन है इसमें।
जी, यहीं पर जैसे कामरान जी आपने कहा सेफ्टी पर कम लोग जागरूक हैं और नहीं सावधानी बरतते, इसीलिए डॉक्टर क्वात्रा हैं आज हमारे शो पर जो हमारे दर्शकों को बताएंगे कि Cooking Gas का इस्तेमाल करते वक्त किन सावधानियों का ख्याल रखना है। लेकिन फिलहाल हमारे साथ स्मृति जी जुड़ी हैं दिल्ली से। स्मृति जी सवाल पूछिए।
हेलो।
जी।
हाँ जी सर, सर से बात करनी है मुझे।
बिल्कुल।
हाँ जी सर, ये मैंने बुकिंग करवानी है, एक हफ्ता हो गया है, ऑनलाइन की बुकिंग स्टार्ट हो गई है दिल्ली में, बट वो बुकिंग का नंबर तो दे, बता देते हैं, लेकिन उसके बाद ना बुकिंग देते हैं ना कुछ देते हैं ना। अब एक हफ्ते से बुकिंग हमारी हो नहीं पा रही है, तो उसके लिए हम कहाँ जा सकते हैं?
जी।
अब देखिए, इनका एक ही सिंपल सोल्यूशन है, जिस भी एजेंसी से, जो हमारे चार पांच बड़ी एजेंसीज हैं जो सप्लाई करती हैं LPG और बॉटलिंग करती हैं, उनके सबके ग्रीवेंस सेल्स हैं, तो ये उसमें कंप्लेंट कर सकती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
लेकिन मैं इनसे एक ही बात कहूँगा कि एवरेज दिल्ली में आज सुबह मैं अपनी बेगम से बात कर रहा था कि भाई एवरेज सिलेंडर का रेट मतलब आपको कितने में मिलता है, तो सरकार ने एक पाबंदी लगा रखी है कि पंद्रह दिन का तकरीबन इस वक्त राशनिंग है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अब उसे मैं राशनिंग तो कह रहा हूँ, सरकार तो नहीं कहेगी इसे राशनिंग, लेकिन फिफ्टीन डेज़ का एक इस समय टाइम है कि आप, और एक कैद और भी लगाई हुई है कि कितने दिन में कितना आपका सिलेंडर का टाइम पीरियड है जो आप दोबारा ले सकते हैं।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
तो मैं समझता हूँ कि इनके पास जो रेमेडी है वो ये है कि अगर इनके जो प्रोवाइडर है और जो डीलर है उन दोनों से ये संपर्क करें और जो ग्रीवेंस रिड्रेसल है कंपनी का उसको वो रिपोर्ट करें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। तो यहाँ पे स्मृति जी को डायरेक्ट उनसे बात करनी चाहिए।
हाँ जी।
और स्मृति जी, क्योंकि आप ऑनलाइन डील कर रही हैं तो ऑनलाइन जो उनकी वेबसाइट होगी तो ज़रूर वहाँ पे भी कोई ना कोई कॉलम होगा जहाँ पे ग्रीवियंसेस आप अपनी कंप्लेंट्स दर्ज कर सकते हैं, या फिर उनका फीडबैक कॉलम होगा, वहाँ पर जाकर आप अपनी परेशानी उनको ईमेल करें और साथ ही यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर होगा, तो जैसा कि कामरान जी ने कहा उनको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करें, लेकिन अपनी ग्रीवियंस, अपना फीडबैक ज़रूर छोड़ें, उनको बहुत ही ज़्यादा एजेंसी सीरियसली लेती हैं।
जी।
और जैसा कि हमने कहा cooking Gas की अवेलेबिलिटी के साथ साथ आपको उसका सही तरीके से इस्तेमाल भी करना है, तो उसके लिए डॉक्टर क्वात्रा जी कि क्या बेसिक चीज़ें होती हैं जो लोग नज़रअंदाज कर देते हैं और हादसे हो जाते हैं?
ये बहुत बड़ी इन्होंने भी मुद्दा उठाया कि सेफ्टी की जानकारी हमारी जनता में नहीं है और ये अचानक हादसा होता है और तब हाथ में कुछ नहीं रह जाता।
जी जी।
अब देखिए हमारे अर्बन हाउस होल्ड्स में गैस ज़्यादा इस्तेमाल होती है, तकरीबन अठारह प्रतिशत ये गैस इस्तेमाल है हमारे देश के देशवासियों में, इसमें आधे जनता अर्बन हाउस होल्ड्स इस्तेमाल करते हैं।
हम्म, जी। जी।
और तकरीबन 80 प्रतिशत जो फायर एक्सीडेंट्स घर में होते हैं वो LPG गैस से रिलेटेड होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, बिल्कुल।
तो इससे पता चलता है कि जो LPG गैस की यूसेज है ये कितनी ज़्यादा खतरा हमारी ज़िंदगी में पैदा कर रही है।
हम्म। जी।
अक्सर क्या होता है कि लीकेज होती है गैस की, which is the main cause of the accident.
जी।
और वो लीकेज हमें अगर नहीं सेंस करनी आती, क्योंकि जो गैस है ये cooking Gas ये ओडरलेस और कलरलेस है, इसका ना कोई रंग है और ना ही कोई इसका रूप है, और ये स्मेल नहीं है, स्मेल नहीं है, और ये हवा से हैवी होती है तो ये नीचे सेटल हो जाती है।
जी। हम्म। ना ही कोई स्मेल है। जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो स्पेशली मॉर्निंग में कई एक्सीडेंट्स होते हैं, जो कुक करने जा रहा है और उसने स्विच ऑन किया लाइट का और एकदम एक्सप्लोजन हो गया, क्योंकि जो गैस इकट्ठी हुई हुई है उसको अगर हमने सेंस नहीं, हमें अगर अपने हमने स्टोरेज ठीक से नहीं की है और हमने उसको रात को रेगुलेटर बंद नहीं किया है, बहुत ज़रूरी है कि गैस का रेगुलेटर बंद करें, क्योंकि सुबह के वक्त एकदम से रिएक्ट करना भी मुश्किल है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, सुबह आप थोड़ी नींद में होते हैं, अपनी प्रॉपर सेंसेस में नहीं होते, तो एकदम से नहीं आपको पता लगता।
देखिए अगर ज़ुकाम हो रखा है, सर्दी का मौसम है, तो स्मेल वैसे एक ओडरेंट डाला जाता है, इसमें एक मरकैप्टन गैस मिलाई जाती है जिसकी स्मेल रॉटन एग्स की तरह होती है, ताकि हम सेंस डिटेक्ट कर सकें लीकेज।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी।
मगर अगर नहीं कर पाए तो एकदम हादसा बन जाता है, क्योंकि जैसे ही गैस कोई भी स्पार्क उस गैस को इग्नाइट कर सकता है, आग हो सकती है।
जी। हम्म। हम्म, जब हम स्विच ऑन करते हैं तो एक स्पार्क होता है।
या
यहाँ पे डॉक्टर क्वात्रा जी आपने एक बहुत सही बात कही कि रात को सोते समय जो गैस का रेगुलेटर है उसको आप बंद करके ही सोएं, क्योंकि रात भर हो सकता है लीकेज हो जाए और सुबह आपको पता ना लगे। आप गैस ऑन करें या आप स्विच ऑन भी जब करते हैं तो उसमें एक स्पार्क होता है, उस स्पार्क से भी एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता है, आग लग सकती है। तो पहली टिप, रात को सोते समय अपना रेगुलेटर को स्विच ऑफ कर दें, उसको बंद कर दें। और किन सावधानियों का आपको रखना है ख्याल सिलेंडर लेते वक्त भी और इस्तेमाल करते समय भी, इनके बारे में जानेंगे। रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। आज हम बात कर रहे हैं कि Cooking Gas, जो गैस सिलेंडर होता है उसको लेते वक्त इन सावधानियों का ख्याल रखें और साथ ही उसको इस्तेमाल करते वक्त इन प्रिकॉशंस का ख्याल रखें। सबसे पहली जो सावधानी होती है सिलेंडर लेते वक्त कि आप उस सिलेंडर को तौलवा ज़रूर लें, उसका वेट ज़रूर करा लें। या तो आपके घर में वेइंग मशीन होगी या फिर जो वेंडर आपके पास आता है सिलेंडर देने के लिए उसके पास भी वेइंग मशीन होनी चाहिए। एक स्प्रिंग बैलेंस होता है जो उसके पास होना चाहिए, आप उससे पूछिए, और अगर उसके पास नहीं है तो उसका चालान तक कट सकता है। आप इमीडिएटली अपने सप्लायर को कॉल करें, उनको बताएं कि जो वेंडर आया है उसके पास वेइंग मशीन नहीं है, और उसको तौलें। और जितना सिलेंडर, जो खाली सिलेंडर होता है उसका वेट सिलेंडर के ऊपर लिखा होता है, उसको माइनस करने के बाद, अ, जितना, अ, कितना होता है कामरान जी, अ, चौदह किलो, अ, चौदह किलो टू हंड्रेड ग्राम्स इतना होना चाहिए, वो माइनस करके आपका वेट सिलेंडर का उतना होना चाहिए।
14.5 14.5 या
हर बार तौलने के बाद, वेट करने के बाद ही सिलेंडर घर पर आने दें। और अगर आप किसी सोसाइटी में रहते हैं तो आर डब्ल्यू ए की तरफ से भी, अ, जो सरकार है उन्होंने वेइंग मशीन्स दी हुई हैं कि जो वेंडर है, जो सप्लायर है, वो तभी आपकी सोसाइटी में एंटर कर सकता है जब तक उसके सारे सिलेंडर्स चेक नहीं हो जाते। तो आप अपनी सोसाइटी में भी बात कर सकते हैं कि इस बात का ख्याल रखें। ये पहला कदम आपको आज ही उठाना है अगर आपकी जेब पर कोई आपको नुकसान नहीं चाहिए गैस सिलेंडर के मामले में। अभी जुड़े हैं हमारे साथ मनोज हरियाणा से। मनोज जी सवाल पूछिए।
मैम मैं ये जानकारी चाह रहा था कि जैसे हम लोग लाइन में लगते हैं छुट्टी लेकर के, बट हम लोगों को फिर भी लास्ट में ये मिलता है कि सिलेंडर ख़त्म हो गया, कल मिलेगा।
हम्म। जी।
और एक आदमी आता है पीछे से किसी जानी मानी हस्ती की पर्ची लेकर के, उसे बैकयार्ड से सिलेंडर मिल जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
उस चीज़ की कंप्लेंट हम कहाँ कर सकते हैं और अगर कर सकते हैं तो इंस्टेंट रिजल्ट्स कहाँ से आ सकते हैं?
जी बिल्कुल मनोज जी, हम इसी काला बाजारी की बात कर रहे हैं, जानते हैं कि, अ, कहाँ इसकी कंप्लेंट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले हम वर्मा जी से भी बात कर लेते हैं जिन्होंने हमें मेरठ से कॉल किया है। वर्मा जी पूछिए सवाल।
वर्मा जी, आप हमें सुन सकते हैं?
हाँ जी।
जी बताइए।
आपको आवाज़ आ रही है?
जी बिल्कुल, बताइए, पूछिए अपना सवाल।
मैं ये कह रहा था कि जैसे हेलो, ये लोग जो करते हैं कि वहाँ पे अपने डिस्प्ले नहीं करते, कितना स्टॉक आज आया है इनके यहाँ।
हाँ जी। हम्म, हम्म। जी। अ, जी वर्मा जी, आपकी भी प्रॉब्लम इसी से रिलेटेड है कि पता नहीं लगता है आपको कि कितना स्टॉक है, क्योंकि आप जब जाते होंगे तो आपको अवेलेबल नहीं होता होगा सिलेंडर। तो कैसे मनोज जी ने भी कहा कि एक इंस्टेंट रिएक्शन भी होना ज़रूरी है, तो कंप्लेंट कहाँ करें और जो इनको रिएक्शन भी मिले?
आ, दो जगह इसकी कंप्लेंट हो सकती है जहाँ पे आप इमीडिएटली इसको केटर कर सकते हैं।
जी। जी।
आ, जो एजेंसी सप्लायर है, जो एजेंसी मेन है, जो बड़ी एजेंसीज हैं जो ये सिलेंडर बनाती हैं, उन पे तो आप कर ही सकते हैं, लेकिन जो लोकल एसडीएम ऑफिस है उस पे भी आप इसको कंप्लेंट कर सकते हैं, क्योंकि वो उनका इमीडिएट रेगुलेटर है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो क्योंकि और दूसरा जो आपके मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट होता है, यानी जहाँ पे वज़न और तोल और होर्डिंग के ख़िलाफ़ एक्शन लिया जा सकता है, उस महकमे में भी आप उनकी जो हमारे सेकंड कॉलर थे, जो उनकी एक ख़ास किस्म की कंप्लेंट थी कि वो डिस्प्ले नहीं करते कितना स्टॉक आया, जबकि ये मैंडेटरी है गैस सिलेंडर रूल्स में भी, और जो डीलरशिप के जो वो है
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, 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 हम्म। जी।
फॉर्मेट्स हैं, और आप देखेंगे भी कि ये लिखा ज़रूर होता है लेकिन वो करते नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इमीडिएटली आप एसडीएम ऑफिस में आप कर सकते हैं, क्योंकि वो उनका इमीडिएट एक तरह से रेगुलेटर रहता है, और एसडीएम ऑफिस जो है वो इन चीज़ों को, कई चीज़ों को रेगुलेट करता है, जो पेट्रोल प्रोडक्ट्स हैं उन सभी को करता है वो, इंक्लूडिंग गैस सिलेंडर।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, तो यहाँ पे हम अपने सभी दर्शकों को ये कहेंगे कि आप एसडीएम ऑफिस का जो नंबर है वो आप अपने फ़ोन पर रखें। पहले तो आप उस डीलर के सामने, उस सप्लायर के सामने ही बताएं कि ये वो गलत कर रहे हैं। जानकारी पाना आपका अधिकार है और आप इसकी कंप्लेंट करेंगे। जब कोई इंसान गलत काम कर रहा होता है और वो देखता है कि सामने वाले के पास जानकारी है, वो जागरूक है और उसको पता है उसके अधिकार क्या हैं और वो कंप्लेंट करने को तैयार है, तो ज़रूर कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ता है। आप देखिएगा कि वो जो सप्लायर होगा वो भी आपसे डरेगा और आपको सिलेंडर भी टाइम पर देगा।
जी।
अभी हमारे साथ शर्मिष्ठा जी जुड़ी हैं, पूछिए अपना सवाल।
हेलो, मैं पूछना चाहती हूँ ये सिलेंडर ऑफ करने से, गैस सिलेंडर ऑफ करने से, रेगुलेटर ऑफ करने से हंड्रेड परसेंट सेफ्टी होता है? और दूसरा क्या प्रिकॉशंस ले सकती हूँ जब ऐसा स्मेल आए तो गैस का?
जी। जी बिल्कुल शर्मिष्ठा जी, हम इसी के बारे में आज जानकारी देने की कोशिश करें। ऐसा कि आपने रेगुलेटर बंद करने के लिए कहा, तो उनका सवाल है वो कंप्लीट सेफ्टी है या उसके और अलावा क्या करना होता है?
अ, देखिए, अम, रेगुलेटर ऑफ करने से मैक्सिमम सेफ्टी होती है, पर इट डिपेंड्स कि अगर उसके अंदर लीकेज है, वाल्व डिफेक्टिव हो गया है, उसके लिए ज़रूरी है जब हम गैस का सिलेंडर भी लेते हैं तो हम कोशिश करके उसका वाल्व जरूर चेक करें, और रेगुलेटर में भी एक वाल्व होता है और वो भी चेक करें।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
रेगुलेटर में एक सेफ्टी वाल्व का भी मैकेनिज्म होता है कि जब एक्सेस प्रेशर होने लगता है सिलेंडर के अंदर कि एक्सप्लोड ना कर जाए, उसके लिए वो सेफ्टी वाल्व से प्रेशर रिलीज हो जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मगर अक्सर क्या होता है, लोगों के घर में हमने देखा है कि, अ, कई चीज़ें, कीड़े मकोड़े वहाँ पे एकत्रित होके उसमें उस वाल्व को बंद किया हुआ है, तो हमेशा उसको खुला रखना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और उसका जो फेस है, उसका जो मुंह है, बिल्डिंग स्ट्रक्चर से दूर की तरफ, अपने से दूर की तरफ रखना चाहिए ताकि ऐसे हादसा नहीं हो।
हम्म हम्म। हम्म, हम्म। जो आपने वेल्व बोला कि वो साफ़ होना चाहिए और इसकी जानकारी कि किस साइड होता है और कैसे उसको साफ़ रखें, ये हम जानेंगे, लेकिन यहाँ पे रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। अभी तक हमने दो बहुत ही महत्वपूर्ण बातों के बारे में जाना कि जब आप सिलेंडर लेते हैं तो उसका वेट आपको करना है, यानी उसको तौल लेना है आपको, और अगर मशीन आपके पास नहीं है तो वेंडर से लीजिए। और जैसे कि डॉक्टर क्वात्रा ने बताया कि रात को सोते समय रेगुलेटर ज़रूर स्विच ऑफ करें और जो उसका एक वाल्व है उसको भी क्लियर रखें। और साथ ही शर्मिष्ठा जी ने हमसे पूछा था कि अगर स्मेल आती भी है, उनको पता है लीकेज, तो इमीडिएटली क्या करना चाहिए?
इमीडिएटली क्या करना है कि सबसे पहले रेगुलेटर ऑफ करना है और फिर खिड़की दरवाजे खोल देने हैं ताकि ये गैस बाहर निकल जाए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इसके लिए सबसे बड़ी प्रिकॉशन है कि कोई भी इलेक्ट्रिकल स्विच ऑन ऑफ ना करें, यहाँ तक कि फ़ोन भी ना यूज़ करें, क्योंकि उसमें भी स्पार्क होता है उसके यूज़ से, क्योंकि इस गैस को आग लग सकती है।
हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ।
और अगर ज़्यादा लीकेज हो रही है और कंट्रोल नहीं हो रही है तो इमीडिएटली फिर फायर ब्रिगेड को फ़ोन करें, पुलिस को फ़ोन करें और सबसे पहले गैस डीलर को ही फ़ोन करें, जो ऑफिस आवर्स में उनका जो नंबर होता है।
हम्म, हम्म।
और इसके अलावा एक 24 घंटे इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर दिया होता है उन्होंने, उस पर ज़रूर कॉल करें।
हम्म, हम्म।
अगर इसमें आग लग जाए लीकेज में और तो आ, खतरा बढ़ गया है, आपको इमीडिएटली एक्ट करना है, आग बुझाने की कोशिश करनी है अगर छोटी आग है, अगर नहीं तो आ, आग बढ़ने से ये गैस जो सिलेंडर है इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, उससे जो अंदर की गैस है वो और फैलाव लेगी और इससे सिलेंडर एक्सप्लोड हो सकता है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
सिलेंडर के एक्सप्लोड होने से ये रॉकेट बन के शूट करेगा और ऊपर आप बिल्डिंग स्ट्रक्चर को तोड़ सकता है, जो कि एक बहुत बड़ा खतरा है।
हम्म।
और जो गैस भी इकट्ठी हुई हुई एक फायर बॉल की तरह एक्सप्लोड करती है, तो फिर जो भी खड़ा है उसकी जान यकीन चली जाती है।
जी।
तो इसलिए लीकेज में सबसे पहले फिर अपने आप को भी बचाना है, स्पेशली अगर आग लग गई है और आपको लग रहा है कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, तो सबसे पहले आप सब हट जाइए, इवैक्यूएट कराइए सारे एरिया को, अपने बिल्डिंग से नेबर्स को भी बताइए ताकि वो भी अपनी बिल्डिंग खाली कर दें।
हम्म, हम्म। जी। जी।
और अम, अम, अगर छोटी आग है उसको कंट्रोल कर सकते हैं तो पहली चीज़ है एक तो फायर ब्लैंकेट डाल सकते हैं, दूसरी कोई फायर एक्सटिंग्विशर आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको इस्तेमाल करना आता है और पता है उसकी एक्सपायरी डेट नहीं है, क्योंकि ये बड़ी जल्दी बढ़ सकती है, आपके पास सिर्फ 3-4 मिनट ही हो सकते हैं कि वो गैस सिलेंडर हीटअप हो रहा है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
अब अगर छोटी आग को आप कंट्रोल कर रहे हैं उसमें भी आपको एहतियात रखनी है कि एकदम से आग बुझ जाने से वो गैस फिर इकट्ठी हो जाएगी और वो जब फिर से रीइग्नाइट होगी, फिर से जलेगी, तो बड़ा आ, खतरा हो जाएगी।
जी।
और ये अगर छोटी आग कंट्रोल से चलती जा रही है, आप पानी की पाइप लेकर इस गैस सिलेंडर पे अगर डालते जाएं तो उसको आप ठंडा रख पा रहे होंगे और ये धीरे धीरे निकलती जा रही है गैस, तो वो एक सेफ एग्जिट होगा गैस का, अगर आप इसको मैनेज कर सकते हैं इस तरह से।
हम्म, हम्म, जी। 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 जी।
और इतने में आपने ऑफ कोर्स इमरजेंसी सर्विसेज को कॉल कर दिया है, वो आके आपको हेल्प कर सकते हैं।
जी। जी, तो यहाँ पे पहली प्रिपरेशन करके ये रखनी है कि जो इमरजेंसी नंबर्स हैं गैस के लिए भी, तो वो आप बिल्कुल हैंडी रखें। और जैसे डॉक्टर क्वात्रा ने बोला कि फ़ोन का इस्तेमाल ना करें, लेकिन फ़ोन करना भी ज़रूरी है, तो इतनी अपनी संयम बनाए रखें कि हाँ, घर से बाहर निकलने के बाद एक डिस्टेंस पर जाकर आप फ़ोन करें।
उसके लिए आपको फ़ोन थोड़ा घर से दूर जाके, घर से दूर जाके।
और अगर आपको लगता है कि गैस ज़्यादा हो रही है या आग लग रही है, जैसा कि डॉक्टर क्वात्रा ने बोला कि आप गैस सिलेंडर को ठंडा रखें, उस पर पानी डालते रहें और साथ ही साथ इवैक्यूएट भी करें पूरी जगह और इमरजेंसी को कॉल भी करें। लेकिन जैसा कि हमने कहा कि अगर आप सावधानी बरतेंगे तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं होगी। जहाँ भी लगे लीकेज है, आप एकदम से खिड़की दरवाजे खोल दीजिए और बाहर जाकर फ़ोन करें इमरजेंसी हेल्पलाइन पर, वो आकर सारा जितना भी डिज़ास्टर होने वाला होगा वो सबको कंट्रोल कर लेंगे। लेकिन सावधानी तो आपको ही बरतनी है। यहाँ हमारे साथ जुड़े हैं हरीश दिल्ली से। हरीश जी, सवाल पूछिए।
हाँ मैडम, ये कह रहा था कि जो भी गैस एजेंसी वाले होते हैं इनके ज़्यादातर अधिकतर पॉलिटिकल लिंक्स होते हैं और जिनके पॉलिटिकल लिंक्स नहीं भी होते हैं उनके अधिकारियों को करप्ट करके उनको पैसे खिला के वो रखते हैं। तो इससे क्या होता है, कोई कंप्लेंट सुनी नहीं जाती और बल्कि जो कंप्लेनेंट होता है उसको आगे के लिए हरेसमेंट और बढ़ जाती है।
हम्म।
तो ऐसे में क्या किया जाए?
हम्म। जी हरीश जी, क्या कर सकते हैं ये?
I think <clears throat> देखिए, ये तो कोई आंसर नहीं है कि अगर पॉलिटिकल लिंक्स है और आप कोई आवाज़ ना उठाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं बहुत बड़ी मिसाल ये दूंगा कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो है वो ऐसे नहीं आता अगर लोग उतनी जद्दोजहद नहीं करते।
हम्म।
तो स्ट्रगल तो है, लेकिन उसका तरीक़ा फिर ये है कि अगर कोई आपकी सुनवाई वैसे नहीं हो रहा तो आप कोर्ट के ज़रिए, कंज्यूमर कोर्ट के ज़रिए ज़रूर मूव करें।
जी। हम्म। हम्म। जी।
आपको परेशानी तो होगी, मैं तो ये नहीं कहूँगा कि परेशानी नहीं होगी, क्योंकि इन्होंने जो बात कही, अगर मैं कहूँ कि ये बात सच नहीं है तो मैं अपने आप से झूठ बोल रहा हूँ, क्योंकि ये पूरी तरह से सरकार रेगुलेटेड है और बहुत ही हाईली लाइसेंस्ड रिजीम के तहत में ये काम होता है।
हम्म। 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 जी।
तो ये बात जो ये कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है।
हम्म, हम्म।
और आजकल का जो पॉलिटिकल माहौल है उसमें ये चीज़ें बहुत ही आम होती जा रही हैं और आम आदमी के लिए वाकई बहुत दिक्कत का सामान है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और अधिकारीगण ज़्यादातर एक्शन नहीं लेते हैं ऐसे लोगों के ख़िलाफ़।
जी, लेकिन जैसा कि आपने कहा कामरान जी की आवाज़ तो उठानी ही होगी, और हरीश जी जैसा कि हम जागो के ज़रिए यही कहते हैं कि आप जब तक आवाज़ नहीं उठाएंगे आपकी आवाज़ नहीं सुनी जाएगी और ये काला बाजारी, धोखाधड़ी, ये जो भ्रष्टाचार है ये कम नहीं होगा।
आवाज़ तो उठानी होगी।
अपनी तरफ से तो कोशिश कीजिए, हो सकता है एक कोशिश कामयाब ना हो, लेकिन इन कोशिशों की वजह से किसी ना किसी ने तो कंप्लेंट करी, तभी तो ये एक्ट बना टू Nine legal metrology act जो इसी तरीके के गोरख धंधे को रोकने के लिए मदद करता है। और इस एक्ट के ज़रिए अगर आप कंप्लेंट करते हैं तो जो सप्लायर है उसको पहली गलती पर, अ, पहले तो सिर्फ 4000 का जुर्माना होता था, लेकिन इस एक्ट के आने के बाद, अ, 50 से 1 लाख रुपए तक का जुर्माना होता है, 1 साल की सज़ा भी हो जाती है अगर वो गलती दोबारा करता है तो। कहीं ना कहीं कानून मजबूत हुआ है क्योंकि आप जैसे लोगों ने आवाज़ उठाई है, इसलिए हिम्मत ना हारे, आवाज़ उठाए, कानून आपकी ज़रूर सुनेगा, अपनी तरफ से ज़रूर कोशिश करें। कामरान जी बहुत बहुत धन्यवाद जागो में आने के लिए।
Thank you.
डॉक्टर क्वात्रा आपका भी बेहद धन्यवाद।